दोस्तों आज हम शेयर करने जा रहे हैं आपसे एक बहुत ही यमी रेसिपी स्टफ्ट मसाला इडली और फ्राइड स्टफ्ट मसाला इडली तो चलिए शुरू करते हैं आज का यमी वीडियो गोस्तों आज में शेयर करने वाली हूं आपसे इंस्टेंट रवा इडली और स्टफ़ड रवा इडली और मसाले वाली स्टफड रवा इडली फ्राइड की रेसिपी तो आप इतर देख सकते हो यह मैं बना रही हूं सामभर जो अलमोस्ट रेडी होने वाला है सामभर की रेसिपी तो आप सबको मालूम ही होगी वैजीज डालनी है आपको डाले भीगो के रख देनी है और फिर एक बॉयल देना है और बस अब यह सारे मसाले में अच्छे से मिक्स हो जाएं तब तक हम इसे कुप करेंगे और यह रही मेरी स्टवड मसाला इडली जो की बहुत ही यमी देख रही है और 7 मैं इसके चलेंगी दो चटनी तो यह रैसिपी में बतारी हूँ नारियल के चटनी के अगर आपके पास फ्रेश नारियल नहीं है और आपके पास करी लीपस नहीं है तो कोई परेशानी वाली बात नहीं है आप इस तरह से भी बना सकते हैं और इसका टेस्ट भी बहु कि मैंने फ्राइड करके डाले हैं आपको डालनी है हरी मिर्च और आपको डालनी है थोड़ी सी एसफ़ोटिडिया और साथ में थोड़ा सा सॉल्ट और जब यह मिक्स्चर ग्राइंड हो जाएगा देन यू एड कर्ड ओन इट और उसके बाद हम इसे तड़का देंगे करी लीफ्स का और जो हमारे सरसोग के दाने होते हैं उसका लेकिन वो हम बाद में देंगे पहले में इसे ग्राइंड कर लेंगे और अब हम चलते हैं दूसरी चटनी की हो तो दोस्तों यह हमारी दूसरी चटनी जो की है रेड चटनी जो हमेशा आपने स्टाफ डिडली के तो हम मैं जल्दी जल्दी आपको सारी चीज़े समझा देती हूं ताकि आप फटा फट से बना सके आदे घंटे में पहले ही सारी चीज़े प्रिपेर करके रख लें तो अब आप देख सकते हो कि इसकी कंसिस्टेंसी कितनी अच्छी है तो इसके लिए मैंने क्या किया है कि कि सबसे पहले आपको लैसन टमारटर प्याज अकोरडिंग तु योर टीस्ट आपको फ्राइ कर लेना है उसके बाद में आपको इसमें करी लिव्स टाल दे हैं और इसको गॉइन कर लेना है गॉइन कर लेना है और बस त'llka देना रह गया है आपको थोड़ी सी चनी की दाल को मतलब थोड़ा सा फ्राइ करके डालना पड़ेगा अगर नहीं है तो आप उन्हें वे चने यूज कर सकते हैं यह थाज का टिप तो अब यह चटनी रेडी है बिलकुल और अब हम जा रहे हैं अपनी स्टफ इडली बनाने तो आए उसका प्रॉसस देख लेते हैं से पहले क कि हम अपनी स्टफ डीडली बनाएं तो सर पहले हम अपना मैं जल्दी जल्दी बता रही हो ना आपको तो से पहले अपना सांबर चेक कर लेते हैं कि इसकी कंसिस्टेंसी कैसी है बहुत जादा यह थिक नहीं होना चाहिए तो मैं इसको थोड़ा सथिक और करूंगी बांकि इडली स्टेंड है बट क्यूंकि मैं दो लोगों के लिए बना रही हूं तो मैं इस तरह से सेट अप करके रखा है तो आप देख सकते हो कि इस इडली स्टेंड को सबसे पहले हमें ओईलिंग करनी होगी जो कि आप जानते हैं एक जरूरी प्रासस है आप ओलिव ऑल भी सब्लिशे ईस कर लोगो हो इसि में ढunto लेंगे बैटर और बैटर को हम हलका सा इस कंसिस्टेंसी का रखेंगे आप देख बा रहे होंगे ना पतला इसको रिबन कंसिस्टेंसी कहते हैं और ना ही बहुत जादा गाढ़ा अब पहले हम थोड़ा थोड़ा एमाउन डालेंगे इसमें आप देख पा रहे हैं मैंने पहले इसको हाफ-ाफ फिल किया है अब मैं डालूंगी इसमें स्टफिंग तो पहले अब स्टफिंग की बात कर लेते हैं स्टफिंग में दोस्तों आपको डालना है ऑईल प्याज और आप इसमें मटर भी डाल सकते हरी मटर कसूरी मेथी हरी धनिया नमक स्वादानुसार और अच्छे से मसले हुए पटैटोस इसके बाद आपको इस तरह से उसके छोटे-छोटे पेड़े बना लेने इसको हलका सा पिंच करके आपको इसके उपर रखना है और अब हम इसे कवर कर देंगे अच्छे से तो अब यह चारो कवर हो गया है अब हम इसको दस मिनट तक पकने देंगे और फिर हम इसे निकाल लेंगे और निकाल लेंगे उससे पहले हम चेक कर लेते हैं अपना सांबर अब इसकी कंसिस्टेंसी काफी सही लग रही है तो अब बस तड़की की जरूरत है तो दोस्तों दस मिनट हो चुके हैं अब आप देख सकते हो मेरी रवाइटली पिलकुल रेडी है खाने के लिए यह है फ्राइट और यह है बिना फ्राइट और दोनों ही बहुत सूपर ट वीडियो लेट मी ने कॉमेंट सेक्शन तब तक के लिए बाबाए